नमस्कार दोस्तों, Ashwamedh Nursing Tutorials में आप सभी का स्वागत है। हम आज अगर फर्स्ट ईयर के लिए admission लेना है तो उस टाइम कौन-कौन से documents लगते हैं उसके बारे में आज बताने वाले हैं। उसमें जो एकेडमिक ईयर है महाराष्ट्र में documents लगने वाले, और जब जो कॉलेज महाराष्ट्र में है उसी कॉलेज के लिए जब अगर admission ले रहे तो उसके लिए लगने वाले documents यहाँ पर अब, अब मैं बताने वाला हूँ। कोर्सेज, सभी कोर्सेज के लिए कॉमन डॉक्यूमेंट जो लगने वाले वो उसके बारे में ये वीडियो है। तो आप कौन सा भी course ले सकते हो, इसमें nursing ले लो या फिर मेडिकल का course ले लो या engeneering, जो भी course आप चाहते हैं वही course ले सकते हो, क्योंकि जो CET के माध्यम से जो भी या neet के माध्यम से admission हो रहे वो course के बारे में ये documents है। तो उसमें आप देख लेंगे जो पहले सबसे पहले लगने वाला documents वो भी S S C passing certificate, जो टेंथ का पासिंग सर्टिफिकेट या इक्विवेलेंट बोर्ड का कौन सा भी सर्टिफिकेट रहेगा एस एस सी का, वो आप ले सकते हो। उसके बाद एस एस सी का मार्कशीट भी आपको देना है। Then H S C का जो मार्कशीट है, H S C means ten plus two का जो मार्कशीट रहता है तुम्हारा, वो भी आपको ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का मार्कशीट रहना जरूरी है, क्योंकि आपका जो सर्टिफिकेट है पासिंग सर्टिफिकेट वो बाद में आता है और नेक्स्ट फाइव सिक्स मंथ में आता है। तो जो को पासिंग सर्टिफिकेट है वो एच एस सी का नहीं रहेगा आपके पास, तो अगर है तो भी दे सकते हैं, नहीं तो भी चलेगा, आप बाद में उसे दे सकते हैं। तो ये रहा एच एस सी का मार्कशीट। उसके बाद नेशनलिटी डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो कि आप मिलता है, एज नेशनलिटी डोमिसाइल, वो सर्टिफिकेट्स आपको देना है। उसके बाद टीसी या ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट हम उसे बोलते हैं, या लिविंग सर्टिफिकेट एलसी या माइग्रेशन सर्टिफिकेट, वो भी ज़रूरी होता है। उसके बाद गैजेट्स, गैजेट्स मीन्स अगर कभी आपके नाम में कुछ बदलाव हुआ है, कभी-कभी कैसा होता है कि हम टेंथ स्टैंडर्ड में अलग नाम रखते हैं या कोई स्पेलिंग में मिस्टेक रहता है, तो उसी टाइम अगर कोई मिस्टेक वगैरह है तो ऐसा कोई नाम में चेंज किया है तो उसका गैजेट चाहिए। तो ये गैजेट सर्टिफिकेट भी अगर जिसके पास गैजेट सर्टिफिकेट, उसका जिसका अगर नाम चेंज हुआ है उसी के लिए ये गैजेट सर्टिफिकेट लगेगा। जिसका नाम में कोई तकलीफ नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं, उसके लिए ये गैजेट सर्टिफिकेट देने का ज़रूरत नहीं है। तो ये गैजेट सर्टिफिकेट एक महत्वपूर्ण है। उसके बाद मेडिकल फिटनेस, हम, हम जब अगर जब ज्वाइनिंग करते हैं कॉलेज में फिजिकल ज्वाइनिंग, तो उस टाइम मेडिकल फिटनेस देना ज़रूरी होता है। तो मेडिकल फिटनेस एनेक्सर एच बोलते हैं, जो कि एम एच एस की वेबसाइट पे अवेलेबल है, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे। तो मेडिकल फिटनेस का भी देना होता है एनेक्सर एच। देन इसके बाद गैप सर्टिफिकेट एनेक्सर जी है, जो गैप सर्टिफिकेट वहाँ पर उन्होंने फॉर्मेट दिया है, वहाँ से आपको पीडीएफ से प्रिंट निकालना है और उसका प्रिंट निकाल के उसको फिल करना है और आपका मेडिकल फिटनेस चेकअप करने के बाद उसे फिल करना है। जो कि रजिस्टर्ड प्रैक्टिशनर होते हैं M B S M D level के, उनकी तरफ से ही ये फिल करना है मेडिकल फिटनेस। उसके बाद गैप सर्टिफिकेट है। गैप सर्टिफिकेट पहले हम बॉन्ड पेपर पे साइन करते थे या बॉन्ड पेपर पे लिख के देते कि एकेडमिक ईयर में सो एंड सो गैप नहीं लिया है, उतने दिन कभी कहीं admission नहीं लिया है, कोई गवर्नमेंट course के लिए admission नहीं लिया है।
ऐसा गैप सर्टिफिकेट हम देते थे। लेकिन आज वो ऐसा नोटरी वगैरह करके गैप सर्टिफिकेट बॉन्ड पेपर पे देने का ज़रूरत नहीं है, जो कि मेडिकल फिटनेस जो गैप आता है सर्टिफिकेट का जो फॉर्मेट है एम के वेबसाइट पे, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे, वही आप प्रिंट निकाल के दे सकते हैं उसमें फिल करके। तो फिजिकली हम सेल्फ अटेस्टेड या सेल्फ साइन करके दे सकते हैं, बहुत सारे कॉलेजेस में अभी ऐसा ही चलता है। देन फिजिकली हैंडीकैप, जो कि अगर कोई फिजिकली हैंडीकैप है, पीडब्ल्यूडी में फिजिकली हैंडीकैप में है, तो उनके लिए ये फिजिकली हैंडीकैप का सर्टिफिकेट रहना जरूरी है, देना जरूरी है। उसके बाद D M E R allotment letter, D M E R allotment letter या कोई भी टेस्टिंग एजेंसी का जो अलॉटमेंट लेटर है, अगर आपका कोई किसी कॉलेज में आप seat through C E T through NEET through admission ले रहे, आपको कहीं कॉलेज मिल गया है, आपने प्रेफरेंस फॉर्म में राउंड में हिस्सा लिया है और फॉर्म फिल करके कॉलेज का कोड डाल के कॉलेज लिया था, अगर आपका उसी कॉलेज को नंबर लगता है तो इसका प्रूफ चाहिए उनको, तो D M E R allotment letter वहाँ, वहाँ होना ज़रूरी होता है। आप उसके बहुत सारे प्रिंट्स निकाल सकते हैं, या उसके पीडीएफ रहेगा तो पीडीएफ डाउनलोड करके उसका प्रिंट निकालिए, या उसके सॉफ्ट कॉपीज़ या हार्ड कॉपीज़ आपके पास रहना चाहिए, क्योंकि ये जो अलॉटमेंट लेटर है आपको फर्स्ट ईयर के लिए अगर आप स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल कर रहे हैं तो स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल करने के लिए भी अलॉटमेंट लेटर या मार्कशीट वगैरह अलॉटमेंट लेटर लगता है। तो उसके लिए ये अलॉटमेंट लेटर आपको बार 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 नहीं मिलता है, कभी कभी वेबसाइट से लिंक गायब हो जाती है, नहीं मिलता है, तो उसी टाइम आपको तकलीफ हो जाती है। इसलिए D M R allotment letter या आजकल जो लिस्ट आती है, पहले अलॉटमेंट लेटर आता था, अभी लिस्ट आ रही है, तो लिस्ट में आपका उस कॉलेज को डी एम आर जो अलोकेशन लिस्ट है वही लिस्ट का एक फ़ोटो चाहिए, या उसकी पीडीएफ का कोई स्क्रीनशॉट वगैरह चलेगा, अच्छी तरह से उसको क्रॉप करना है या अच्छी तरह वो सॉफ्ट कॉपी होनी चाहिए, हार्ड कॉपी होनी चाहिए, ताकि पहचान सके आपका नाम, नाम उस लिस्ट में है या नहीं, या कॉलेज अलॉटेड है या नहीं। तो उसके लिए एक कॉलेज अलॉटमेंट लेटर हम उसको बोलते हैं, या कॉलेज अलॉटमेंट लेटर वो होना चाहिए। उसके बाद M S C T marksheet, M S C T का जो मार्कशीट है वो या neet का मार्कशीट होना चाहिए। और जो अभी एम एस सी टी का जो B S nursing C T का जो रिलीज़ किया है स्कोर कार्ड, तो वो स्कोर कार्ड नहीं चलेगा। जो मेरिट लिस्ट का जो मार्कशीट वाला है, मेरिट लिस्ट नंबर वाला जो मार्कशीट है, वही मार्कशीट चाहिए। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट, अगर जो ये जो रहते ऊपर वाले रेड वाले, वो सब मैंने जनरल के लिए दिए है, ओपन कैटेगरी या जनरल कैंडिडेट के लिए दिए है। अगर ये नीचे वाला जो है वो कास्ट सर्टिफिकेट है। कास्ट सर्टिफिकेट में आपको अगर आप किसी कास्ट में इंक्लूड होते हैं या कैटेगरी में से है तो आपको उसका कास्ट सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है। सो कास्ट सर्टिफिकेट, उसके बाद कास्ट वैलिडिटी, जिसने जिसने कास्ट वैलिडिटी निकाल लिया है ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में या दस में से, तो उनको वो सब लोगों को कास्ट वैलिडिटी चाहिए। अगर जिसका कास्ट वैलिडिटी सर्टिफिकेट admission के टाइम अवेलेबल नहीं है, ऐसे लोगों को एक दो तीन महीने का वहाँ पर टाइम कभी-कभी दिया जाता है। तो अगर हो सके उसको जल्दी जल्दी निकालना है कास्ट वैलिडिटी, अगर नहीं है तो आपको जल्दी निकालना पड़ेगा। तो caste validity is compulsory for admission. So इसके बाद non criminal certificate, non criminal certificate रहेगा तो नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट भी आपको देना।
तो कास्ट वैलिडिटी के बाद आपका कास्ट नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट है। तो नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट जो भी कैटेगरी के कैंडिडेट है नॉन क्रिमिनल के अंडर आते हैं, उनको ये नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट देना होता है। क्योंकि एक बार नॉन क्रिमिनल सर्टिफिकेट निकाल लिया तो उसका जो वैलिडिटी रहता है वो तीन साल के लिए रहता है। तो तीन साल के बाद आपको चेंज करना है। कभी कभी कौन कौन क्या करता है, दसवीं में documents निकाल लेते हैं या कोई इसके बाद एक साल का गैप लेते हैं, उसके बाद ये इसका वैलिडिटी ख़त्म हो जाता है नॉन क्रिमिनल का। तो उसका वैलिडिटी थर्टी फर्स्ट मार्च तक रहता है नॉर्मली, जो कि इनकम सर्टिफिकेट जैसा रहता है वैलिडिटी। तो वो आपको निकाल लेना है नॉन क्रिमिनल का भी। तो उसके बाद नॉन क्रिमिनल के बाद आता है आईडी प्रूफ। आईडी प्रूफ यानी कि आपका कोई भी आधार कार्ड, पैन कार्ड या कोई आपका ration card, sorry election card वो भी होता तो चलेगा। तो आईडी प्रूफ कोई ना कोई आईडी प्रूफ आपको देना पड़ेगा, आईडी प्रूफ साथ रखना पड़ेगा, उसकी हार्ड कॉपीज आपको देनी पड़ेगी अटेस्टेड करके। तो उसके बाद एनी अदर स्पेशल रिजर्वेशन, अगर आप किसी स्पेशल कैटेगरी से रिजर्व रिजर्व करते हैं या कोई हिली एरिया से, कोई आप उनका आर्मी कैंडिडेट से या कोई उसका और कहीं कहीं भी रिजर्वेशन अगर admission के लिए दे रखा है तो उसी रिजर्वेशन कोटा से अगर आप बिलोंग कर रहे हैं तो आपका या कोई आ, कोई भी कैंडिडेट हो जिसका इसके अदर कोई documents है स्पेशल रिजर्वेशन के, तो वो रिजर्वेशन के documents आपको रखने पड़ेंगे। तो उसके बाद जो इनकम सर्टिफिकेट वो भी रहता है, कभी-कभी इनकम सर्टिफिकेट भी मांग लेते हैं। बहुत सारे कॉलेजेस है जो कि फर्स्ट ईयर को अगर student कोई कैटेगरी से आता है तो उनको इनकम सर्टिफिकेट की भी मांग कर लेते हैं, क्योंकि वो क्या करते हैं पहले उसी टाइम से जो कि स्कॉलरशिप के लिए प्रिपेयर होते हैं, स्कॉलरशिप के लिए डॉक्यूमेंट ले लेते हैं। तो इनकम सर्टिफिकेट भी अगर आप निकालते हैं तो बहुत अच्छा है, क्योंकि आपको बाद में आठ दस दिन में इनकम सर्टिफिकेट admission के बाद कुछ महीने में इनकम सर्टिफिकेट निकालना ही पड़ेगा, क्योंकि आपकी एलिजिबिलिटी के लिए एलिजिबिलिटी होने के बाद आपको डी एम आर का सॉरी स्कॉलरशिप का फॉर्म फिल करना है, तो उसके लिए इनकम सर्टिफिकेट लगने वाला है। तो आपको इनकम सर्टिफिकेट भी होना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये सारे नियर अबाउट सिक्सटीन सेवनटीन documents है जो कि लिस्ट यहाँ पर दी गई है। उसमें से आपको कौन-कौन से, आप कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हैं या ओपन कैटेगरी से आपको कौन-कौन से मैंडेटरी documents है उसके बारे में आपको देखना है। तो ये documents आपके साथ होना चाहिए। अगर इससे ज़्यादा भी कोई दूसरा documents भी आपका कोई स्पेशल documents आपके पास है तो आप उसे भी साथ रखिए, क्योंकि ये उसके हर documents के आपको क्या करना है, क्योंकि अगर एलिजिबिलिटी के लिए आप डॉक्यूमेंट भेज देते हैं यूनिवर्सिटी के लिए तो उसी टाइम आपको एलिजिबिलिटी करने के लिए आपके सॉफ्ट कॉपीज़ अपलोड करने पड़ते हैं वेबसाइट को। तो सॉफ्ट कॉपीज़ आजकल कॉलेज वाले बोलते हैं कि भाई आप ही अपने मोबाइल से या कहीं से भी स्कैन कर लो, उसकी सॉफ्ट कॉपीज़ ईमेल को भेज दो। तो आपको क्या करना है, ये बहुत सारे documents की सभी documents की ओरिजिनल सॉफ्ट कॉपीज़ आपको स्कैन करना है और उसको स्कैन करके एक उसका फोल्डर बनाना है, आपके नाम से उसको फोल्डर बनाना है और उस फोल्डर में सभी documents ऐड करना है और वो फोल्डर आपको एक एक documents करके उस फोल्डर में से एक एक documents करके आपको ईमेल को सब एक साथ भेजना है, कॉलेज के ईमेल को। तो ये सारे documents है और उसके बाद उसके हार्ड कॉपीज़ भी आपको ओरिजिनल हार्ड कॉपीज़ ठीक सी आपके पास रखना है और उसका एक एक जेरोक्स सेट भी आपको दो दो जेरोक्स सेट, आई थिंक दो दो जेरोक्स सेट्स आपको कॉलेज को देना पड़ेगा। तो इसीलिए आपका सॉफ्ट कॉपी, झेरॉक्स सेट्स और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट, ये तीनों कॉलेज को admission लेने से पहले ही रेडी होना चाहिए। आ, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है, documents नहीं रहते, आप कॉलेज को admission लेने के लिए जाते हैं तो जो टाइम रहता है दो दिन का टाइम रहता है, तो दो दिन दो तीन दिन में आपका एक राउंड स्टार्ट होता है, तो राउंड में आपको डॉक्यूमेंट देना पड़ता है कॉलेज को, तो उसी टाइम बहुत गड़बड़ हो जाती है डॉक्यूमेंट निकालने के लिए। कभी-कभी संडे आता है, सैटरडे आता है, कोई वैलिडे आती है, सॉरी हॉलीडेज आती है, तो उसी टाइम में आप documents नहीं निकाल सकते, तो आपको तकलीफ होती है। तो उसी टाइम ये इसको बचने के लिए, इससे बचने के लिए आपको अभी से ही डॉक्यूमेंट रेडी करके रखना है और सभी डॉक्यूमेंट साथ लेके कॉलेज को जाना है admission के लिए, ताकि आपका admission जो है वो प्रोसेस आप डिसमिस ना हो जाए या आपका admission कंफर्म, सीट कंफर्म हो जाए। इसीलिए तो दोस्तों अगर ऐसे वीडियो चाहिए तो प्लीज़ चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। आपको ऐसे ही और और नए नए वीडियो आप इसी चैनल के माध्यम से हम आपको देते रहेंगे, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो और अपडेटेड रहो नोटिफिकेशन के लिए चैनल की तरफ से। तो थैंक यू, धन्यवाद।